थोड़ा अटपटा सुनने में जरूर लगेगा जिस मोबाइल से हम बच्चों को ग्यान वर्धक बाते सिखा पढ़ा रहे हैं उसी मोबाइल के कारण समय से पहले या अधिक इस्तमाल से बच्चों में तरे तरे की परिसानिया हो रही है इसका बड़ा दुस्प्रभाव या है कि बच्चे देर से बोलना सुरू कर रहे हैं बच्चों में आमने सामने से किसी से बात करने में भी रुची कम हो जा रही है आपको बता दे कि राजधानी के अस्पतालों में OPD में हर 20-30 फिज़ती बच्चे इस तरे की सिकायत लेकर आ रहे हैं बच्चों के इलाज करने वाले डॉक्टरों का यहां तक कहना है कि मोबाइल का दूस्प्रभाव बच्चों की नीन पर भी पढ़ता है जिससे उनके दिमाग का विकास और अंत में भासा का विकास प्रभावित होता है आपको बता दे कि 18 महिने से कम उम्र के बच्चों को मोबाइल से हमेशा दूर रखे 18-24 महिने तक बच्चों को मोबाइल तभी दे जब आप उनके साथ बैठे हो तो वहीं 2-5 साथ तक के बच्चों को प्रती दिन एक घंटे से अधिक मोबाइल ना दे और या भी सुनश्चित करे कि बच्चा क्या देखे देखी गई सामगरी पर बच्चों से चर्चा अवश्य करे ऐसी सामगरी जो बच्चों के समस्य से परे हो अधिक तेजगती वाले हो ऐसे अप्लिकेशन से बच्चे जिन में बहुत सारे प्रावधान भी हो बैटरूम खाने की टेवल पर मोबाइल का इस्तमाल करने से बच्चे ब्यूरे रिपोर्ट आई पीन